नमस्कार दोस्तों, jobs and career में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं डिस्कशन करूंगा INDIAN POST से जो RECRUITMENT आया है उसी के बारे में। तो INDIAN POST से एक बहुत शानदार RECRUITMENT आया है, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। टोटली ऑफलाइन है और किस कैसे अप्लाई करेंगे, इसका नोटिफिकेशन और फॉर्म कहाँ से मिलेगा, सब कुछ मैं इस वीडियो में डिस्कशन करूँगा, तो वीडियो को पूरा देखिए। तो सबसे पहले मैं ऑफिशियली वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ, जहाँ पे मुझे एक नोटिफिकेशन मिला है। इस नोटिफिकेशन के डिटेल्स को आपको देखना है और आप देख सकते हैं यहाँ पे पूरा का पूरा JOB का डिटेल्स यहाँ पे दिया गया है। आप देख सकते हैं पोस्ट जो है स्किल जो आ, मतलब आर्टिसंस है उसके ऊपर पोस्ट आपको दिया गया है। General central services and group C and non जो गैजेटेड है एंड नॉन जो मिनिस्ट्रियल है, इसके ऊपर आप अप्लाई कर सकते हैं। ट्रेड जो होगा मैकेनिकल मतलब मोटर व्हीकल के ऊपर वन पोस्ट सॉरी चार पोस्ट है, जहाँ पे जनरल दो और ई डब्ल्यू एस वन, तो टोटल चार, total O B C one, total कुल मिलाकर चार पोस्ट है। वेल्डर के लिए वन पोस्ट है और वो भी ओ बी सी के लिए, और साथ ही साथ टायर्समैन के ऊपर आपको दो पोस्ट दिया गया है, जनरल के वन और ओ बी सी के लिए वन, और साथ ही साथ टीन स्मिथ के लिए वन पोस्ट है और एस सी के लिए वन पोस्ट है, और साथ ही साथ पेंटर्स के लिए वन पोस्ट है और जनरल के लिए वन पोस्ट है। कुल मिलाकर जो टोटल वैकेंसीज है वो नाइन वैकेंसीज है, जनरल के लिए फोर और ई डब्ल्यू एस के लिए वन, एस सी के लिए वन एंड ओ बी सी के लिए थ्री। तो जो वैकेंसीज है वो आप आपके साथ शेयर किया हूँ। अभी देखिए इस JOB के लिए टोटल आपको सैलरी पैकेज मिलेगा nineteen thousand nine hundred. Level two का पोस्ट में आपको टोटल सैलरी मिलेगा। साथ ही साथ आप इस डेट के हिसाब से बात करो तो टेंथ अगस्त टेंथ अगस्त 2024 में आपको एप्लीकेशन कंप्लीट करना होगा और इससे पहले आपको एप्लीकेशन करना होगा, उससे बाद एप्लीकेशन नहीं होगा। एज लिमिट 18 से 30 इयर्स तक रहेगा और वो भी फर्स्ट ऑफ जुलाई 2024 के हिसाब से आपका एज लिमिट ट्वेंटी एटीन से 30 इयर्स होना चाहिए। एस सी एस टी के लिए पाँच साल के लिए एज रिलैक्सेशन रहेगा, तीन साल ओ बी सी के लिए एज रिलैक्सेशन रहेगा और गवर्नमेंट सर्विस होल्डर के लिए 40 इयर्स तक आपको एज लिमिट रहेगा। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करूँ, आप देख सकते हैं इसके लिए आपको आ, कोई भी टेक्निकली ट्रेड, मतलब जिस ट्रेड में अप्लाई करना चाहते हैं, मान के चलिए मैकेनिकल के अप्लाई करना चाहते हैं, उसके लिए आपको मैकेनिकल ट्रेड में आपको पास आउट होना चाहिए कोई भी टेक्निकल इंस्टीट्यूशन से, तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे बताया जा रहा है candidate who applies for the post of mechanic mechanics motor vehicle should pass of the driving licence, मतलब आपको ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए और वो भी हैवी व्हीकल्स के driving licence, low medium vehicles and high high medium vehicles के ऊपर भी आपको लाइसेंस होना चाहिए। उसके साथ साथ आपको जो नोटिफिकेशन के डिटेल्स है वो यहाँ पे पूरा का पूरा दिया गया है। आपको इस एप्लीकेशन को अप्लाई करने के लिए आपको age proof, education qualification proof, technical qualification proof, साथ ही साथ वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस जो मैकेनिकल के लिए आपको देना पड़ेगा, उसके साथ साथ आपको ये भी बताया जा रहा है कि आपके S C S T certificate, E W S certificate, साथ ही साथ ट्रेड एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन के साथ साथ सब कुछ सर्टिफिकेशन आपको आप अटैच करके आपको भेजना होगा। अभी कौन सा एड्रेस में भेजेंगे, ध्यान से इस एड्रेस को देखना, आप मार्किंग भी कर लीजिएगा। यहाँ पे मैं रेड कलर से मार्किंग कर रहा हूँ। The senior manager mail motor services 134 A, साथ ही साथ आप देख सकते हैं ये जो एड्रेस दिया गया है मुंबई का, इसी एड्रेस में आपको भेजना होगा और डेट भी मैं मेंशन कर चुका हूँ, उस डेट के अंदर भेजना होगा। अभी देखिए इस एप्लीकेशन के लिए the application fees hundred rupees non refundable, hundred rupees आपको देना होगा और वो भी पोस्टल जो ऑर्डर है, आईपीओ है, उसके माध्यम से आपको हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा। अभी देखिए तो एग्जामिनेशन फीस फोर हंड्रेड रुपीज़ और उसका भी आईपीओ मतलब आपको नॉट रिफंडेबल जो पेमेंट्स है उसको करना होगा। आ, तो आप बोल सकते हैं कि टोटल कितना रुपीज़ देना होगा, फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपको देना होगा और एस सी एस टी के लिए सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ ही देना होगा। तो ये पूरा डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर इसीलिए कर रहा हूँ क्योंकि आपको सारी जानकारी मिले, उस जानकारी बेसिस में आप अप्लाई करें। तो आपको एप्लीकेशन का फॉर्म का फॉर्मेट भी इसी लिंक में मिल जाएगा, मैं लिंक नीचे दे दूंगा, नोटिफिकेशन का लिंक आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं फॉर्मेट ऑफ एप्लीकेशन, जहाँ पे आपका फुल नेम, फादर्स नेम, इस तरीके से पूरा डिटेल्स आपको लिखना होगा और उसके बाद आपको भेजना होगा। तो आई होप वीडियो में जानकारी आपको अच्छा मिला होगा। अगर मिला है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए। Thank you.